Hello students, welcome to JustMathsEJEE. Students, ये जो क्वेश्चन है ये अपने Plane चैप्टर का है, 3D geometry का ये क्वेश्चन है। ये वाला सवाल 2009 ए I triple E में आया हुआ है, जिसको अब आप Jee main के नाम से जानते हो। ओके, 2013 से ए I triple E का नाम क्या हो गया है, Jee main हो गया है। ओके, तो ये वाला क्वेश्चन अपना 3D geometry का है। तो आओ देखते हैं कि कैसे करेंगे ये क्वेश्चन को। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, लेट द लाइन, कोई Straight line है जो कि lie in the plane this, ठीक है, एक Straight line है x minus two upon three equal to y minus one upon minus five equal to z plus two upon two. ये जो Straight line दिया हुआ है ये किसी Plane पे लाई कर रहा है। किस Plane पे लाई कर रहा है? Lie in the plane this, इस Plane पे लाई कर रहा है। तो अल्फा बीटा का वैल्यू निकालना है। अल्फा और बीटा क्या है, देखिए यहाँ पे अल्फा यहाँ पे एक्स जेड का कोफिशिएंट है और बीटा क्या है, कांस्टेंट टर्म है। ओके, Plane के इक्वेशन में। तो ये जो Straight line दी हुई है ये किस फॉर्म में दिया हुआ है, ये जो Straight line दिया हुआ है ये किस फॉर्म में दिया हुआ है, ये हमारे कार्टेशियन फॉर्म में दिया हुआ है। ओके, तो कार्टेशियन फॉर्म में Straight line का इक्वेशन क्या लिखा हुआ है, x minus two upon three equal to y minus one upon minus five equal to z plus two upon two. Okay, तो कार्टेशियन फॉर्म में Straight line का जब इक्वेशन क्या हम लोग पढ़े हुए हैं, x minus one, x minus x one upon a equal to y minus y one upon b equal to z minus z one upon c. ये होता है Cartesian form of straight line. Okay, तो इसमें x one y one z one क्या होता है, जहां से कोई Straight line पास करता है। अगर ये इस Straight line का इक्वेशन है तो ये किसी point A x one y one और जेड वन से पास कर रहा होता है। ए बी सी क्या होता है, यहाँ पे जो अपॉन में लिखा होता है ए बी सी क्या होता है, direction ratio of this line होती है। ओके, तो यहाँ पे जो ये Straight line है ये किस पॉइंट से पास कर रहा है, ये पासेस थ्रू, पासेस थ्रू पॉइंट, देखिए टू कॉमा वन। अब देखो यहाँ पे ना z माइनस क्या होता है, जेड वन होता है। ओके, तो यहाँ पे प्लस लिखा हुआ है, तो ये क्या लिखा हुआ है, z minus of minus two लिखा हुआ है। तो बताइए जेड वन का वैल्यू क्या है, यहाँ पे माइनस टू है, है ना। जेड वन का वैल्यू क्या है, माइनस टू है। तो यहाँ पे two comma one comma minus two, मतलब ये वाला जो Straight line है ये किस पॉइंट से पास कर रहा है, टू वन और माइनस टू से पास कर रहा है। इतना इंफॉर्मेशन हम लोग Straight line से लिख लिए। अच्छा, direction ratio of straight line क्या है, डायरेक्शन रेशियोज क्या है ऑफ Straight line क्या है बताइए, जो अपॉन में लिखा हुआ होता है ना, देखिए A B C direction ratio है, तो ये क्या है three comma minus five comma two, ये क्या है अपना डायरेक्शन रेशियो है।
तो Straight line का सब कुछ दिया हुआ है, है ना, सब कुछ पता है Straight line किस पॉइंट से पास कर रहा है, Straight line का डायरेक्शन रेशियो क्या है। अब ये भी पता है हमें कि ये Straight line किस Plane पे लाई कर रहा है, इसी गिवन Plane पे लाई कर रहा है। ओके, तो इसका ना फिगर बना के देखते हैं कि लाई करेगा तो कैसा फिगर कुछ बनेगा। देखो बहुत आसान है, मान लेते हैं ये कोई Plane है। ओके, अब इसी Plane पे एक Straight line लाई कर रहा है, इसी Plane पे ये लाइन एल लाई कर रहा है, देखिए लिखा हुआ है ना, और इसको एल मान लो, ठीक है, एल वन नहीं एल मान लो। इसी Plane एल Plane पे ये Straight line लाई कर रहा है और इस Plane का इक्वेशन क्या लिखा हुआ है, इस Plane का इक्वेशन लिखा हुआ है, देखो जैसे Straight line को हम लोग एल से डिनोट करते हैं ना, Plane को हम लोग किससे डिनोट किया करेंगे, पाई से डिनोट किया करेंगे, ठीक है। तो इस इस Plane का इक्वेशन क्या लिखा हुआ है, x plus three y minus alpha z plus alpha equal to zero. अभी तक मैंने कुछ क्वेश्चन का बस इंफॉर्मेशन जो भी सवाल में दिया हुआ है उसको बस अभी तक मैं लिखा हूँ, क्वेश्चन अभी तक सॉल्व करना स्टार्ट नहीं हुआ है, ठीक है। अब सोचते हैं कि अल्फा और बीटा कैसे फाइंड आउट होगा। अल्फा बीटा किसमें है, Plane के इक्वेशन में है, ठीक है। जो Plane का ऐसे जनरल इक्वेशन क्या होता है, ये जो Plane लिखा हुआ है ये किसमें लिखा हुआ है, अपने जनरल इक्वेशन में लिखा हुआ है। Plane का जनरल इक्वेशन हम जानते हैं कुछ ऐसा होता है, A x plus B y plus C z plus D equal to zero, ये होता है Plane का जनरल इक्वेशन। जो ये ए बी सी होता है, एक्स वाई जेड का जो कोफिशिएंट होता है वो क्या होता है, एक्स वाई जेड का जो कोफिशिएंट्स होते हैं वो उस Plane के नॉर्मल का डायरेक्शन रेशियो होता है। अगर इस Plane पे कोई नॉर्मल लाइन होगा, इस Plane पे अगर कोई नॉर्मल होगा, है ना, तो वो क्या लिखा होगा, अगर मैं इसको वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहूं तो i plus three j minus alpha k, बताइए ये नॉर्मल है ना, ये नॉर्मल है, Plane का नॉर्मल है। ओके, तो नॉर्मल का डायरेक्शन रेशियो क्या हो जाएगा, डायरेक्शन रेशियोज ऑफ नॉर्मल क्या होगा, डायरेक्शन रेशियोज ऑफ नॉर्मल क्या होगा, one comma three comma minus alpha. यहां तक का इंफॉर्मेशन I think आपको समझ में आ गया होगा। अभी हमने कुछ नहीं किया, अभी बस इंफॉर्मेशन लिख रहे हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन को सोचते हैं कैसे सॉल्व करना है। देखो अल्फा और बीटा निकालना है, ठीक है। तो ये जो Straight line है इस Plane पे लाई कर रहा है, तो सोचो इस Straight line पे जो पॉइंट लाई कर रहा होगा उस Plane पे भी लाई कर रहा होगा। मान लेते हैं ये Plane है मेरा, ये हाथ क्या है, Plane है, और ये Straight line है, ठीक है। तो अगर ये मार्कर अपना Straight line है तो इस पे कोई अगर पॉइंट मान लेते हैं कोई पॉइंट यहाँ पे लाई कर रहा होगा तो इस मार्कर पे जो जो पॉइंट लाई करेगा वो इस Plane पे भी लाई कर रहा होगा। आ रही है बात समझ में? मैं इस, इसको क्या मान लेता हूँ, पॉइंट मान लेता हूँ, ठीक है, जहाँ पे मैं इस मार्कर को होल्ड किया हुआ हूँ। तो अगर ये इस Plane पे लाई कर रहा है तो ये देखो ये पॉइंट इस Plane, ये Straight line अगर इस Plane पे लाई कर रहा है तो ये पॉइंट भी Plane पे लाई करेगा, है ना। तो अगर यहाँ पे कोई पॉइंट ले लेते हैं, पॉइंट <laughs> कोई क्या लोगे, जो Straight line पे लाई कर रहा है। ये Straight line मान लेते हैं इस पॉइंट ए से, ए का कोऑर्डिनेट क्या है two comma one comma minus two, इस पे लाई कर रहा है, तो Plane पे भी लाई कर रहा है, ठीक है। तो हम ये सोच सक-, कह सकते हैं क्या कि ये जो पॉइंट है अगर Straight line पे है तो Plane पे भी है, और अगर Plane पे है तो Plane के इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। मतलब इस पॉइंट को मैं Plane के इक्वेशन में रख सकता हूं। तो देखते हैं, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पे, आ, तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं बताइए, as straight line lies on the given plane, ठीक है ना, on the given plane, so point, कौन सा point, two comma one comma minus two also lie on plane, also lies on plane, ये भी Plane पे लाई करेगा। तो क्या होगा बताइए, सो हम लिख सकते हैं क्या, इस Plane के इक्वेशन में रख दो, एक्स की जगह पे टू आ गया, वाई की जगह पे क्या आ जाएगा वन, और माइनस अल्फा जेड, जेड की जगह पे क्या आ जाएगा minus two plus beta equal to zero होगा ना, होगा, सेटिस्फाई करेगा, मतलब उसमें रख सकते हैं। तो ये हो जाएगा two plus three minus minus plus two alpha plus beta equal to zero. तो यहाँ से students two alpha plus beta की वैल्यू क्या आ गई, टू अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू देखो दो प्लस तीन पाँच, फाइव उधर जाएगा तो माइनस फाइव हो जाएगा। ये एक इक्वेशन आ गया अल्फा बीटा में, ठीक है, इतना पता चल गया। अब देखो इतने में अपना क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, इतने जगह में अपना हो जाएगा सॉल्व। हम्म, देखते हैं। अब देखिए, अब अगर ये Plane है, ठीक है, Plane का नॉर्मल है, देखो ये Plane का ना नॉर्मल है, ओके, ये Plane का क्या है, नॉर्मल है। नॉर्मल का डायरेक्शन रेशियो पता है, नॉर्मल कौन सा वेक्टर है, नॉर्मल वेक्टर लिखना चाहो तो I plus I cap plus three J cap minus alpha K cap, है ना, ये एन है। तो अगर Plane पे कोई लाइन लाई कर रहा है तो ये जो नॉर्मल है ये Plane का नॉर्मल है, नॉर्मल मतलब Plane पे परपेंडिकुलर है। तो अगर ये Plane पे परपेंडिकुलर है तो ये Straight line पे भी तो परपेंडिकुलर होगा। सोचो, अगर किसी Plane पे कोई Straight line लाई कर रहा है तो उस Straight line पे उस Plane का नॉर्मल भी परपेंडिकुलर होगा, है ना, आई बात समझ में। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ये जो नॉर्मल है ये Straight line, मतलब normal also perpendicular to line L, है ना। अगर दो वेक्टर पर, अब हो गया, और अब सोचते हैं कि अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर होता है तो क्या होते हैं, जैसे लिखते हैं, मान लो यहाँ पे एक वेक्टर ए है, एक वेक्टर बी है, ठीक है, ये है ए वन आई प्लस मान लो B one J plus C one K, है ना, और एक वेक्टर है A two I plus B two J plus C two K. क्या कह रहा है कि अगर A is perpendicular to B, अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर होता है तो क्या होता है, A one into A two plus B one, उनका डॉट प्रोडक्ट जीरो कर देंगे, C one into C two equal to zero. इसी कंसेप्ट को लगाएंगे हम यहाँ पे, ठीक है। A one B one C one क्या है, वेक्टर ए का direction ratio, B A two B two C two क्या है, वेक्टर बी का डायरेक्शन रेशियो, है ना। इसी कंसेप्ट का हम लोग यूज करके यहाँ पे करेंगे। यहाँ पे अब देखिए, यहाँ पे लाइन और नॉर्मल परपेंडिकुलर है, तो लाइन का डायरेक्शन रेशियो क्या है, ये लाइन का डायरेक्शन रेशियो है, और नॉर्मल का डायरेक्शन रेशियो क्या होगा, वन, यहाँ पे लिखा हुआ है वन थ्री और माइनस अल्फा। तो हम कह सकते हैं ये, ये देखिए ए वन है, मतलब आई वाला, आई से मल्टीप्लाई करो one into three into one plus ये माइनस फाइव इंटू किससे होगा, थ्री से हो जाएगा, प्लस टू का मल्टीप्लाई किससे करेंगे, अल्फा से, तो two into minus alpha equal to zero. अरे वाह, यहाँ से तो अल्फा फाइंड आउट होता हुआ दिख रहा है। तो ये हो गया थ्री फाइव थ्री जा minus fifteen minus two alpha equal to zero. तो यहाँ से अब आप एक काम करो, ये three minus fifteen minus twelve, minus twelve उधर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा प्लस ट्वेल्व, तो minus two alpha equal to twelve. तो अल्फा की वैल्यू क्या आ गई, यहाँ से अल्फा का वैल्यू कितना आ गया, माइनस सिक्स। ओके, अल्फा का वैल्यू फाइंड आउट हो गया। देख लो ऑप्शन में माइनस सिक्स है, ऑप्शन में अल्फा कॉमा बीटा पूछ रहा था ना, ऑप्शन बी ही सही होगा। देखो सब में सिक्स सिक्स है, इसी में माइनस सिक्स है, लेकिन मान लेते हैं किसी दो ऑप्शन में माइनस सिक्स होता तो बीटा की वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है। अल्फा का निकाल के ही अपना आंसर आ रहा है, लेकिन हम बीटा निकालने देख लेते हैं कि अगर मान लो किसी दो ऑप्शन में दिया होता माइनस सिक्स, ठीक है। तो बस क्या करेंगे, यहां से देखिए हम जानते हैं ना टू अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी आई है, माइनस फाइव आई हुई है, तो टू अल्फा की वैल्यू क्या रख दो, अल्फा की वैल्यू क्या है माइनस सिक्स, तो अल्फा की वैल्यू माइनस सिक्स यहाँ रख दीजिए, plus beta equal to minus five, तो ये हो जाएगा beta equal to minus five, two six जा ट्वेल्व, माइनस ट्वेल्व होगा, राइट साइड जाएगा तो प्लस ट्वेल्व हो जाएगा, तो बीटा की वैल्यू यहाँ से कितनी आ गई, सेवन आ गई, है ना। तो alpha minus six beta seven, देखिए इसी में है, आया समझ में। देखो थोड़ा सा दिमाग लगाते अगर कि अल्फा की वैल्यू से ही ऑप्शन पहले चेक कर लेते तो एक ही ऑप्शन तो बीटा निकालने का जरूरत नहीं पड़ता और आपका टाइम बच जाता। Jee main में हमें सवाल को सोचना है कि समय जहाँ जहाँ बच रहा होता है वहाँ वहाँ टाइम बचाया कीजिए, ठीक है। जहाँ तक कि मैंने ये सब, ये सब तो मैं समझाने के लिए लिखा हूँ, आपको एग्जाम में ये सब नहीं लिखना है ना, जेई के एग्जाम में। हाँ ट्वेल्थ के एग्जाम में आता है तो सब कुछ लिखना है, बोर्ड्स एग्जाम में तो लिखना ही है, जेई में तो हम लोग रफली सॉल्व करेंगे। तो अल्फा की वैल्यू भी आ गई, बीटा की वैल्यू आ गई, ठीक है। आई होप आपको ये सवाल अच्छे से समझ में आया होगा। तो वीडियो को पॉज करके लिख लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए बाय।